नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। हाँ दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहेंगे जो SSC gd 2023 यानी 24 की वैकेंसी आई थी, जो आपकी वैकेंसी 26,000 थी, अब वो बढ़ के 46,000 हो गई है। पिछले बार भी, उसके पिछले बार भी हम लोग देखे वैकेंसी बढ़ी थी, यानी हर बार वैकेंसी बढ़ रही थी। 26,000 वैकेंसी आया तो काफी बच्चे सोच रहे थे कि वैकेंसी बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, वैकेंसी कम है, इसमें इतनी सारी वैकेंसियां हैं। तो हम आप लोगों से उस टाइम भी बोले थे कि SSC gd की वैकेंसी लास्ट टाइम तक आप लोगों ने बढ़ते हुए देखा है, ठीक है। और बात हो रही थी कि हम लोग अभी विचार कर रहे थे, विमर्श कर रहे थे, आप लोगों से बातें हो रही थी कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा, रिजल्ट पे बात हो रही थी और रिजल्ट में देरी हो रहा था, तो हम लोग भी परेशान हो रहे थे रिजल्ट में इतना देरी क्यों है। लेकिन रिजल्ट में कहीं ना कहीं देरी हुआ है तो अच्छी ही बात है, क्योंकि 20,000 ज्यादा वैकेंसी हो गई है और 20,000 परिवार में और खुशखबरी आने वाली है, 20,000 परिवार में खुशियां आने वाली है, तो अच्छी है अगर ये देरी हुई है तो कोई बात नहीं। आइए एक बार हम आप लोगों को डिटेल में बताते हैं कौन से कौन से विभाग में कितनी कितनी वैकेंसी बढ़ के हुई है। चलिए, तो ये आप लोगों के लिए बहुत गुड न्यूज है। जो बच्चे SSC gd का एग्जाम दिए हैं तो उन्हें अब परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बहुत से बच्चे ऐसे थे कि सर मेरा नंबर थोड़ा बहुत कम हो रहा है, क्या होगा, वैकेंसी कम है, होगी कि नहीं होगी। होगी, अब सबकी होगी। जो बॉर्डर पे थे ना, जो बॉर्डर पे थे वो भी अब बच्चे कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि 20,000 बच्चे कम नहीं होते हैं, 20,000 परिवार में खुशी आने वाली है, तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी खबर है। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं, ये देखेंगे पुराना वैकेंसी था, जो पुरानी वे आपकी वैकेंसी आई थी और जब फॉर्म निकला था तो 26,146, उसके बाद ये वैकेंसी बढ़ा नहीं, 26,146 ही था। लेकिन आज ही अभी नोटिफिकेशन आया है एसएससी के द्वारा कि ये जो वैकेंसी है इसे बढ़ा के 46,617 कर दिया गया है, यानी 20,471, कितना 20,471 इसमें पोस्ट बढ़ गए हैं, मतलब 20,471 और बच्चों को गवर्नमेंट जॉब मिलेगा। तो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है। ऐसी खबर मिले तो मन खुश हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है कि बच्चे इतना मेहनत कर रहे हैं और कहीं ना कहीं दो चार नंबर से बॉर्डर पे रह जा रहे थे, वो बच्चे भी अब इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो बच्चे एग्जाम दिए थे, कम नंबर थे, थोड़ा बहुत आप लोग परेशान थे, तो आप परेशान नहीं होना है, सिलेक्शन हो जाएगा, मेहनत करते रहिए। इसीलिए कहते हैं कम वैकेंसी देख के बहुत बार होता है स्टूडेंट फॉर्म ही नहीं भरते, तो कम वैकेंसी देख के फॉर्म ना भरिए, आप उस काबिल बनिए कि कितना वो वैकेंसी आए हम सिलेक्शन ले लेंगे। और देखिए अच्छी खबर मिली, वैकेंसी बढ़ गई, 46,000 हो गई, तो वैकेंसी बढ़ गई, तो अच्छी बात है। तो देखिए पहले आप लोगों को बता दें बीएसएफ, बीएसएफ में जो आपकी वैकेंसी थी वो 6117 थी, अब 12076 हो गया है, दो गुना वैकेंसी हो गई, ठीक है। उसके बाद से सबसे ज्यादा पिछली बार भी आप लोग देखे थे जो वैकेंसी था 11025, 11025, तो ये कितना हो गया है 13622, बत्तीस हुआ है, यानी सीआईएसएफ में। तो सीआईएसएफ में देखा जाए तो अभी भी वैकेंसी की संख्या ज्यादा ही है और सीआईएसएफ ड्रीम जॉब होती है बहुत से स्टूडेंट को, क्योंकि इसमें पढ़ने का समय भी मिल जाता है। आप लोग प्रेफरेंस तो पहले ही भर चुके हैं। फिर उसके बाद से बात कर लेते हैं सीआरपीएफ। सीआरपीएफ में तीन हजार तीन सौ सैंतीस था, अब हो गया है नौ हजार चार सौ दस, यानी तीन गुना लगभग ये भी आपका हो गया है। फिर उसके बाद से हम बात कर ले आप लोगों से एसएसबी। एसएसबी में आपका छह सौ पैंतीस पहले कम था, अभी आप देखेंगे तो एसएसबी में कितने वैकेंसी हो गई है उन्नीस सौ छब्बीस, यानी एक हजार नौ सौ छब्बीस, ये भी कहीं ना कहीं आपका तीन गुना वैकेंसी हो गया, ठीक है। उसके बाद से अगर बात करें आईटीबीपी, आईटीबीपी में देखेंगे तीन हजार एक सौ नवासी था, अब हो गया है छह हजार दो सौ सत्तासी, ये भी वैकेंसी आपकी दो गुनी हो गई है। फिर आगे बात करें असम राइफल, असम राइफल में एक हजार चार सौ नब्बे यानी चौदह सौ नब्बे था, अब असम राइफल में आप देखोगे बच्चे तो ये हो गया है दो हजार नौ सौ नब्बे, तो ये भी वैकेंसी बढ़ गई। फिर उसके बाद से एसएसएफ, एसएसएफ में देखेंगे दो सौ छियानवे था, तो अभी एसएसएफ में आपकी जो वैकेंसी है ना, एसएसएफ में आप देखेंगे यहां पे एसएसएफ दिया हुआ है, एसएसएफ में दो सौ छियानवे, यानी एसएसएफ में वैकेंसी नहीं बढ़ी है। और पिछली बार देखे थे जो आपकी ये नोटिफिकेशन आई थी उस समय एनसीबी में पोस्ट नहीं आया था, इस बार भी एनसीबी में अभी जीरो ही है, एनसीबी में वैकेंसी नहीं आई है, तो यानी वैकेंसी बढ़ी है। अब बच्चे सोच रहे हैं क्या और वैकेंसी बढ़ सकती है, पिछली बार तीन बार वैकेंसी बढ़ी थी, हो सकता है कहीं और वैकेंसी बढ़ जाए, पचास हजार पार कर जाए, साठ हजार पार कर जाए, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये जो वैकेंसी बढ़ी है ना बीस हजार चार सौ इकहत्तर, ये कम नहीं है बच्चों, ये बीस हजार चार सौ इकहत्तर परिवार में खुशियां लाने वाला न्यूज है। बीस हजार चार सौ इकहत्तर परिवार इससे खुश होंगे, उनको रोजगार मिलेगा और वो बच्चे हैं जो मेहनत करके कहीं ना कहीं दो चार नंबर पे रुक जाते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। ऐसे खबर बराबर मिलता रहे, कुछ कुछ वैकेंसी बढ़ते रहे, वैकेंसी आती रहे, तो ये हम लोगों के लिए भी बहुत अच्छी बात है, स्टूडेंट के लिए भी बहुत अच्छी बात है। हम लोग बहुत खुश होते हैं जब एक बच्चा सेलेक्ट होता है, किसी के परिवार में खुशी आती है, जरूरतमंद परिवार के में नौकरी मिल जाए तो बहुत खुशी मिलती है, और ऐसे ही खुशी मिलता रहे। बस आप लोग मेहनत करते रहिए ताकि वैकेंसी कितना हुआ है आप लोगों का सिलेक्शन होता रहे, ठीक है। आप लोगों से बताना चाहेंगे, जो बच्चे देखिए, जो बच्चे दो हज़ार पच्चीस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लग के मेहनत करिए, वैकेंसी हो सकता है कम आए, आगे बढ़ेगी। ऐसे इसमें बराबर SSC gd में देखा जा रहा है वैकेंसी बढ़ रही है, तो लग के मेहनत करेंगे। जो बच्चे इस वैकेंसी से रह गए हैं, जो बच्चे रह गए हैं, हो सकता है कि आप लोग इस बार एलिजिबल नहीं हो, क्वालिफिकेशन ना हो, हो सकता है आप लोग तैयारी ना किए हो, अगर रह गए हैं तो दो हज़ार पच्चीस एग्जाम के लिए SSC MAKER आपकी तैयारी करा रहा है। बहुत ही जबरदस्त तरीके से आप लोगों के लिए हम लोग क्लासेस चला रहे हैं, पढ़ा रहे हैं SSC gd के लिए, और SSC gd में SSC MAKER का नाम है, आपको पता होना चाहिए। कमजोर से कमजोर बच्चों को सिलेक्शन दिलाने के लिए SSC MAKER जाना जाता है, तो SSC MAKER से जुड़ के पढ़िए और सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए। जो बच्चे नए हैं उनको हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, आप लोगों के लिए SSC gd 2025 एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, SSC gd 2024-25 एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम लोग चला रहे हैं फौजी बैच। ये फौजी बैच से आप लोग सभी बच्चे परिचित होंगे, जितने भी स्टूडेंट SSC gd में सिलेक्शन पिछले लिए, पहले जितने भी सिलेक्शन लिए हैं, मैक्सिमम बच्चे फौजी बैच से पढ़ के सिलेक्शन लिए हैं। तो आप लोग भी फौजी बैच से जुड़ के पढ़िए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए, क्योंकि इस क्लास जो ये फौजी बैच चलाते हैं ना, हम लोग गांव के बच्चों को ध्यान में रख के, कमजोर से कमजोर बच्चों को ध्यान में रख के पढ़ाते हैं। चीजें एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, चैप्टर बाय चैप्टर देते हैं और उनको सिलेक्शन तक पहुंचाते हैं। तो फौजी बैच से जुड़ के पढ़िए। अभी इसमें हम आप लोगों को रिकॉर्डेड बैच प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी इसमें, इसी बैच में, इसी फी में आप लोगों को लाइव बैच भी फ्री ऑफ कॉस्ट करने वाले हैं। लाइव बैच जो होगी वो आपके लिए फ्री होगी 2025 एग्जाम के लिए। बैच की जो कीमत रखे हम लोग बहुत ही कम रखे हैं, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए। ठीक है, बैच से जुड़ने में कोई दिक्कत आ रहा है तो आप SSC MAKER के कस्टमर केयर नंबर seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं। ठीक है, तो सभी बच्चे मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और बहुत ही अच्छी खबर आई है, इसके साथ आप लोग मस्त रहिए, एकदम खुश रहिए। और आप लोगों को अगर डिमांड है कि सर क्या कट ऑफ क्या होगा अब कट ऑफ, तो देखिए जो पहले हम लोग कट ऑफ बनाए थे तो आपकी छब्बीस हजार पे बनी थी, अब छियालीस हजार पे कट ऑफ के आंकड़ा कहीं अलग होगा। अगर आपको कट ऑफ की वीडियो चाहिए तो आप बता दीजिएगा, कट ऑफ की वीडियो भी हम आप लोगों के लिए ला देंगे। वैसे रिजल्ट कब आएगा, सबसे जरूरी चीज है कि रिजल्ट कब आएगा, सबसे ज्यादा आप लोगों का प्रश्न ये है। तो देखिए रिजल्ट जो है वो बहुत ही जल्द आ जाएगा। कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट में देरी हो रही थी वैकेंसी बढ़ने के चक्कर में, क्योंकि क्या होता है स्टूडेंट उसी के रेशियो में बुलाते हैं, किसके लिए, फिजिकल के लिए। अब स्टूडेंट कहीं ज्यादा बुलाए जाएंगे फिजिकल के लिए। ठीक है, हाँ, यानी कट ऑफ जो होगा पहले आपका हाई लगता, अब कट ऑफ थोड़ा कम लगेगा, समझ रहे हैं। तो ये चीजें आपको देखने को मिल रही है, इसी वजह से रिजल्ट में देरी थी। और ये जब आगे वैकेंसी बढ़ गई है तो रिजल्ट भी बहुत जल्द आ जाएगा। दो चार पांच दिनों का आप वेट करिए, इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक पक्का रिजल्ट आ जाएगा, हमें जैसा लग रहा है। ठीक है, तो इंतजार की आप, आपकी घड़ी समाप्त होने वाली है। फिजिकल में जो बच्चे रह रहे थे कि करे कि ना करे, फिजिकल स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप बॉर्डर पे भी हैं तो फिजिकल स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि बीस हजार वैकेंसी कम नहीं होती है, बीस हजार वैकेंसी बहुत होती है, उसमें आप लोग आ जाएंगे। फिजिकल में लग के मेहनत करके सिलेक्शन ले लीजिए। ठीक है, हाँ, और जो नए बच्चे हैं जो पिछली बार रह गए थे या नहीं फॉर्म भरे थे, नहीं एग्जाम दिए थे, नहीं तैयारी थी, इस बार फौजी बैच से जुड़ के अपने फौजी बनने के सपने को पूरा करिए। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।